दिल्ली के तिहार जेल गैंग वार में टिल्लू ताजपुरिया की हत्या के बाद अगले मौकी के तलाश में है गोगी गैंग गोगी गैंग का अगला टारगेट हो सकता है निरजबवना गैंग का कोख्याद गैंग्षर नवीन बाली सुनिल उर्फ टिल्लू ताजपुरिया की तिहार जेल में बेरहमी से हत्या के बाद अब दिल्ली में गैंग बॉर का खत्रा लगातार मंडराया हुआ है दरसल टिल्लू का परिवार इस जंग से अपने आपको दोर रखना चाहता है लेकिन उत्तर भारत के दोनों क्राइम सिंडिकेट एक दूसरे पर अब हमली की फिराक में है इसलिए आने वाले दिनों में खोनी गैंग बॉर होने की भी आशंका है रोइनी कोट में सितंबर 2021 में चितेंद्रमान और फगोगी की जज के सामने हत्या करवाने के बाद से टिल्लू टार्गेट पड़ता ऐसे में टिल्लू ताजपुरिया की हत्या होने के बाद नीरज बवाना क्राइम सिंडिकेट पलटवार का मौका खोज रहा है उत्तरभारत के इस क्राइम सिंडिकेट में दिल्ली के बवाना का नीरज सहरावत और नीरज बवाना मादरा डबास का नवीन डबास और फबाली इसका भाही राहुल काला खेड़ा खुरत का परवेश मान, गुडगाओं का कौशल चौधरी और योपी के बागपत का सुनेल राठी पंजाब का बंबीहा गेंग एश्ट दिल्ली का मौंबद इर्फान और फचेनु और साउथ दिल्ली का रोही चौधरी इस पूरे सिंडिकेट में शामिल है इसके लावा टिल्लू का शार पशूटर दीपक, पाकस्मा और फसोनु भी फरारी काट रहा है फिलाल टिल्लू ताजपुरिया का मजबूत गुरगा यही बताया जा रहा है रोतक के सापला इस्तित पाकस्मा गाउं का रहने वाला दीपक और फसोनु जिस पर डेर्ड लाग रुपए का इनाम है टिल्लू गैंग का यह शार पशूटर 2018 में दो हत्याओं में शामिल था इसे पश्चिम बिहर पुलिस ने गिरपतार किया था जेल से बाहर आया तो 2020 में बेगमपूर इलाके के रोहिणी सेक्टर 24 में हत्या में नाम सामने आया इस केस में यह वांटड चल रहा है पुलिस का दावा था कि यह टिल्लू का इशारे पर पूरे गैंग को बाहर से उपरेट कर रहा है इसलिए टिल्लू गैंग की तरफ से दीपक पाकस्मा ही बदला लेने को बेताव हो सकता है पुलिस ओफिसर कहते हैं कि टिल्लू एक मात्र ऐसा गैंग्टर है जिसने कभी किसी सिर रंगदारी नहीं मांगी इसलिए उसके खिलाब एक्स्टोर्शन का कोई मुकदमा दर्ज नहीं रहा ये जरूर है कि दोसरे गैंग अगर जबरन वसुली करने की कोशिश करते थे तो टिल्लू के पास कारोबारी प्रोटेक्शन के लिए जाते थे इसलिए तिल्लू के पास फाइनेंसर भी थे जितमे गोगी गैंग के हाथ हो मारे गए कारोबारी आमेद गुपता को भी कहा जाता था इसलिए गोगी गैंग तिल्लू गैंग को जटका देने के लिए उनकी हत्या को अंचाम दिया था पुलीस ओफिसरों का कहना है कि गोगी गैंग का अगला टारगेट नीरजबावानिया गैंग का नवेन डबास और फबाली है ये गोगी हत्याकान के मुख के साजिश करताओं में रहा था बाली को तिहार जेल से जटजर जिले की Crime Investigation Agency यानि की CIE 18 मैं तक रिमान पर ले गई है जटजर के बेरी नगर पाली का चेर परसन के पती और काद्यांग खाफ के प्रधान देवेंदर और फबिल्लू समें 3-28 मार्च को फारिंग हुई थी बाली के साजिश में होने का शक है इस फारिक के जिम्मेदारी विदेश भाग चुके गैंग्टर हिमान्शो और वभाव ने सोशल मीडिया पर ले थी जो नीरज बवानिया गैंग का करीबी है खुविया इन्पुट है कि जजजर में रिमान के दोरान गोगी गैंग के नवीन बाली पर हमला हो सकता है इस बात की आश्रण कभी चताए जा रही है